जया गुरु देवा जगत गुरु देवा कांती सिताम्रिषतिनिंदित सारदेंदू यत्रै कतो विलसितामसितांग सोभां वृंदावने पिकृतया मुनगांग संगं राधा मुकुंद युगलं तदहं नमामे स्रीमाद्वसेष्टकुलभूसन सचरेत्रम् विद्वाद्वरं सकल ज्यान युतं महांतं निम्बार्क धर्म परिवर्धन जोतिरूपम् स्रीमाद्यगत्गुरु वरं सरणं प्रबत्दे प्रसम जगतगुरु पीट प्राचिन हरिद्वार चतरधाम जगतगुरु नेपाल संचार केंद्र को प्रस्तुती जगतगुरु संदेश कारेकर मेरेर वसिरन भायेका समस्त धर्मानु रागी भक्त शजन्मानुगा भरलाई सदाजे आजबनी हार्दिक नमन जैज़े सिरा हमका विवादन रहार्दिक स्वागतगर्ने चाहांचु दर्सक ब्रिंध आ ज़री का समक्षमा हामीए स्पावन एकादशी महा पर्वको गेला मा भगवत्ती एकादशी महाराने को बिभ्य महिमा द्वारा वणडित एकादसी महात्मे स्रवाणगर्न भस्तित भाईषक ए एकाधसे इंद्रिया हरू लाई नियंत्रट गर दे नियंत्रित गरेरा गरिने ब्रतल लाई एकाधसी महाःते भनेंज Sohaiya KAधासी महाःते को भिविन्न शास्त्र हरुंमा पूरा नादी तिहा सादिगा ग्रंत्थ हरुंमा ब्यापक रुपमा बढ़न गरीएको पाइन चा स्वय अनुरुप एकादसी महात्में कथा आज हामी श्रौण करने चाँ रैमलेवनों भक्त बचल भगवान को ओ ओ ओ ओ ओ स्री राधा क्रिश्ण चरण कमले भ्यो नमो इस्वरा परमा क्रिश्ण सत्चिदानन्द विग्रह अना दिराधि गोविंद सर्व कारण कारण यज्यावतारं निजवगत बदसलं कृपाशम अद्रं भवता पहारकं कौसी कितीरे कृतनी त्यली लाम स्रेमाद्वराहं सरनं प्रकति स्रेमद्वसिष्ट कुलभोसन साथ सरेत्रं विद्वद्वरं सकल ज्ञान युतं महंतं निम्वार्क धर्म परिवर्धन जोति रूपं स्रेमद्व्यगत गुरुवरं सरनं प्रकति स्रेमद्वं ससमारम्हां निम्वभास करमध्यमां अस्मदाचार्यपर्यंतां वंदे गुरुपरंपरां वांशा कल्पतरूर व्यसुच क्रिपासिंधो ब्यवच पतितानाम पावनेब्यो वैष्णवेब्यो नमोनम परम मुंगलमय परात्पर अकारण कारण करुणा बरुणाले भक्तवांचा कल्पतरूर तरडित जोति बिरंधेत पिता मरधारी सरवांत्रयामी एखडगड निवाश्य परमराद्य भुद्वान श्री राधा सर्वेश्वर परम प्रभुका देदिभ्यमान युगले चरणार ब्रिन्दमा युपांच भोति ज्यहलाई समर्पण गरदै उनैं जगत नियंता प्रभु परब्रह्म भगवान जगदिश्वर को दिभ्य बिग्रहा पुराण पुरुशत्तम भगवान अंतरगा एका दसील को पवित्र पावन सद ग्रंध मा सीर जुकायर शुततत अधन्डवत नमन करदै प्रातस्मरणिय परमपुज्यपाद जगदकुर महरास्त्री का इवल चरणार लिन्दमा सतत अधन्डवत नमन करदै यो पवित्र प्रातकारिन प्रह्मों भुर्त को सुवसमयमा हमिलाई हेरी रहन हुने तमांग दर्शक महन भाभरु वैदिक्सनातं धर्मका अनुन्याई भक्तिमती भावमय स्नेहमय आमबुबा दाजवाई दिदिवाई नहरू एवं तमां भक्त महन भाभरुमा यथायोंगिया राधेशयंको नमन अविनन्दम गला जहांच आधरणिया भक्तसर्जन महन भावरु एका दसीको यस पवित्र दिनमा हमि यहरू समक्ष जोड़िये का सुँ आज एका दसीको दिन हो पक्काई बने आजरू ब्रता बस्नु वायको छाँ ब्रता बस्नु वायको छेशयन भाने आजए कामिती भाट प्रमण गर्ण हो स्र अब आउन्य एका दसीभाट ब्रतलाई निरंतरता दिनम कला गुरुसान हरुलि भन्ने गार्वनच एकादस इक ब्रता गरी वची, अन्यकुनही तिथी बार्गुर्ः आदीको ब्रता गरी रहन पर्वाई एकादस बने को कियो पंच ज्ञानेंद्रिया, पंच कर्मेंद्रिया, एउटा मन, इनाई एक हार इंदरिया हरुलाई, बस्म राखेर गरिनी ब्रत लाई, एका दसी ब्रत बनेंच। ज्यानेंद्रिया, कर्मेंद्रिया, रम्मन लाई, एकादस इंद्रिया हरुलाई बस्मार आखिर गर्ने ब्रतलाई, एकादसी ब्रत्मानेच, आधरणिय मारवाभरू, एकादसी का देन, अन्ना आदी बस्तु हरुलाई, सर्वथा, क्याजिय बताई, एकादसी का देन, भग बहगवान जगदिश्वर को दिव्या पूजन आरधना अभ्यरचना तुलशी पत्र द्वारा सालग्रम सर्वेश्वर बहगवान को दिव्या शेवा विरात्रीमा जागरण भगवान को भजन संकृतन भगवान आगिया हुंच गीत तांडव वबाद इत्र गोष्टी इभि पर्वहरुमा भजन संकिरतन अधिका माध्यमद्वारा उच्षवले मनाव। भगवान को नाम हरी को नाम उच्छारण गर्नाले मात्र बनीम। अनी प्रकार का महा पापिहरु उद्दार भईर गई। सांकेत्यं पारिहाश्यमुवार उस्तोव महेलनमे ववार। वैकुंठनाम ग्रहनं असे सागहरं परम। ता तुनाई प्रभु भगवान बाल्ग बाल्ग पाल्ग पावन दिन एका दसीको बमित्र सुब समय माहमी उपश्थित बने कासों आउनो स्त्रदे महनभाभर। अब हामी एका दसीको बमित्र पावन प्रसंगलाई सुहरं मगर। आधराणिय भक्त सजन महान भावरू आज हमी एकादसी को विशिस समय माशों। अगीने मले बताई सकें। भगवान जगदिश्वर का साथमा महाराज युदिश्टिर ले गर्नु भहे को प्रस्ण। महाराज युदिश्टिर ले गर्नु भहे को जीगियां सांदर गत नई एकादसी महिमा महात्मेलाई बरडन गरीन छा। भगवान जगदिश्वर का गाड़ी राजा युदिश्टिर बंदशन है प्रभो। कथिता वैत्वया क्रिश्ण सफलै कादसी सुभा। राजा युदिश्टिर बंदशन प्रभो। कल्याण लाई प्रदान गर्ने बाला सफला नंगोरेगन एकादसी बारेमा बताँनु भायाव। अगो हजुर मलाई यस वन्दा अगाड़ी आउने एकादसी का बारेमा बताएगे लगोश। तो एकादसी को नाम के हो। तो एकादसी को पुजनगार्ने पद्धती के हो। बिदी के हो। कसरी पुजनगार्नों में शा। तेसेली भगवन मलायों एकादशी को पावन मैं मां बताये दिना होईश राजा युद हिस्ट्रीले जब प्रस्ण गरे भगवान जगदीश्वर आग्याहंच महराज पोश महिना को सुक्ल समयमा शुक्ल पक्षमा जुन एकादशी होंचिन सारा मानव मात्र को प्राणे जगद को कल्याण गरने भाली एकादशी होनेशिन तिनको बिधिलाई मोंबताम दशु महराज तपन स्रवन गरनों पहिले बताये अनुशार का बिधिलाई मोंबताम नेशु पापलाई हर्ण गर्णे बाला अत्यांते उत्तम येस एकादसिक महिमा अचा पुत्रदा नामले जुन एकादसिलाई पुकारींच महराज येस एकादसिलाई पुत्रदा एकादसिका नामले पुकारींच बर्षमा आधरणिया सजन दुई पक्षे हुने गर्दसन महिनामा हरेक एक पक्षमा एक एकादसी हुने गर्दसन इस अर्थमा बर्षमा 24 एकादसी हुने गर्दसन ला अधिक मास्को समयमा 26-26 एकादसी हुने गर्दसन आधरणे सलजन महनभावलू अगाड़ी बत्तावनोंच राजन यस पावन एकादसीमा उन भगवान जगदिश्वरक पूजन आरदना गरा यस एकादसीमा पूजन गरिने देव भगवान नारैन भैवाक्षान छा सिद्धिलाई प्रदान गर्ने वाला होनोंच तिने लोक का इच्छालाई पूर्ती गर्ने वाला उने भगवान नारैन होनोंच जस एकादसीक प्रदलाई धारण गर्दसंद राजन किर्तीमान होनेश, बिद्ध्वान होनेश, तेस बेक्ती पागबाट रहित हुनेश, हे राजन मती मिल एवटाई तेहां सबतामच भारत वरशमा बद्रावती नामगरेको नगरी थियू, तेस नगर का राजा सुकेत मान थि सइभ्या नामगरेके रानी थिन, छोराहरु थेन, राजा अत्यांत चिन्चित बने संतान भैन पोत्र न भैपची को परम दुख्ष राजा ले समझेए सनसार मा प्राप्त नहुन्जल सम्म ब्यक्ति ले हरेक तरहले यतन गर्ष, प्रयतन गर्ष, प्राप्ति गर्न का लाली किन मने अरू को व्यक्ती ले प्राप्त गरेका वस्तु हरू देखेर उपरम दुखी वन्दसा, अरू को सुख़ सम्जन्छा, अरूले गरेका वस्तु हरू, अरूका कार्य रूल, व्यक्ती ले भाईर बाट घरदसा, रतMore तेसलाई आनन्द मुहसूस गरदसा चेत्रकेतु ला इरिशिले न सम्झावनु वायको है न। बहुत सम्झावनु वायको थ्यो परंतु माने न। आत्मदेव ला इरिशिले न सम्झावन। आत्मदेव ले माने न। न चेत्रकेतु ले माने न आत्मदेव ले माने। अन्तिम्मा चित्रकेतु को पुत्र ले उठे रहुन महराज उन जन्मका मार्ता पिता कर्म भीर भ्राम्य मारश्य महराज अरे तब इकोन जन्मका आमा बाक पुरुगर देखने लेश जब दुन्दुकारी दुष्ट भयो आत्मदेव लाइथा भयो जब पुत्रको म्रित्य भयो चित्रकेतु लाइथा भयो अजर राजा पुत्र प्राप्ति कालागिदव उनी रहे संतान भैर मात्र परम सुख भुदैन दुष्ट राष्ट का सै भाई छोरा थी दुष्ट सला नाम गरेकी कन्या थीन जुन कन्याक विवह जय द्रत का साथम भये को थियो एक सै चोरा येवटी छोरी को जन्मों भये परन्तु ध्रित राष्ट का सै चोरा सै का सै सवै पांडव का बस्म परे र सवैरी म्रित्य लाइ प्राप्त गरे परन्तु पुत्र प्राप्तिको चहना मनमा ब्यागल रुपमा बढ़ी रहो पुत्र चैना शंतान शैन अव शंतान वहे पची पिंड दान कसली गरला उधार कसली गरला राजय को उत्तर अधिकारी कोहला यो राजयलै बचावनी बाला कोहला राजा त्यंत दुखीत बने बंदु, बांधा, विष्ठ, मित्र, धान, दौलत सब का सब वस्तु हरुशन परंतु पूत्र नवधा राजा परम दुखी बने सारा धन वस्तु बैभामले राजा को सुख बनावन सकले किर्यमनी राजा सोचन लागे पूत्र हीन मनुश्यको जन्म बेकार हो संतान नहुनाले संसार राज्य दरवार घर भवन सवय सुन्म लाग़ाज इतरी रेड बाट मुक्त हुन सकताई तेसेले मलाई संतान प्राप्त गर्नूश मसंतान जहाज अनीत तरहले मन मा कूर्या खिलन लागे संततीको अविलासा संततीको जहना बढ़दे गयो बद्धिमान राजाले आफन कल्याण समझेर राज्यला इत्याक गरेर हिन लागे राज्यला इत्याक गरेर बन मा गये का राजा गोडा मा चडेर अत्यांत अनकंठार बनम अप्पुगे पुरुहिद ब्रामळ हरुले पत्त पायनन राजा एकले बनम अप्पुगुनु भया जा म्रिगा हरु निवासगर थे म्रिगा पक्षी निशेव विते अनि एक प्रकार का जीव जन्तो जो रहांची अनि एक प्रकार का ब्रिक्षा आदिले सुसोवीद बनेक को बन थे बर, पिपल, बेल, खजूर, कठार आदि रूख हरु थे अनि एक प्रकार का ब्रिक्षा हरु थे खैर, बैर आदि हरु थे पलास का ब्रिक्षा हरु थे मुरीगा, बाग, बदेल, आधी बन्य जिव जन्तु हरु थी अईले को जस्तो बन फरणाने उन्थें ना तसकार हरो उन्थें बन बन रहनु थें स्वच्छ बन भयका कारान लेगरदा परियावरन मा सुद्ध ताग उन्थें आजय हमी परिया वरण सुद्धता को खुरागरी रहन चुंग तरा बन बिनास त्यात्ति का रूपमा बढ़ी रहे गोच्छ बन बिनास लाई रोकनु नहीं समाज सुद्धी को यवटा अभ्यास होने जाँच बन बाठ प्राप्त होने वस्तुले बन बाठ प्राप्त होने अक्सीजन आदीद द्वारा विबिन ज्यांस का मा webcam द्वारा वायू मंडल को शुद्धी उंच त्युरस समय में गना बन हरो भ्यापक रूपमार ब्रियाद रूपमाने विशाल रूपमा उने गरदद यो तैसे बन महा राजा फुगणु वहे को थो अने प्रकार का हाती हरो नील गाई हरो म्रिग हरो कस्थूरी हरो!! राजा नहीं देखना लागहाु। राजा नहीं आफचना दरवार का हाती हरो समझन लागह तैङाँ बन महा कें अटाम्य जंगल थियो, तेस अटाम्य जंगल मा राजा अत्यंत सूक मगन वहेर बिचर्ण गरी राएका थि तेसे इसमय मा राजा ले येवडा जल ले भरिये को तलाव लाए दिखना लाए भोग प्यास ले आकुल वाएका थिये मध्यान नको समय थियो सरवर लाए देखना लागे जब सरवर लाए देखी अत्यंत सुंदर सरवर थियो चिंतन गरना लागे राजा मईले तेस तो के करम गरीखो थि आज़े येवडा बिच मा मगवतारी राएको थियो मैंले यो बन का बीच में दुखा प्राप्त गर्मूं पर नहीं यो कारण के थियू उर्सोच न लागे मैंले रिशी हरुलाई देवत हरुलाई संतुष्ट पारे कई थि ब्रामाधुलाई दांद्रा मिठा मिठा भोजन ले त्रिप्ति गराये कई थि प्रजा हरुलाई पनि संतान जस्ते पार्ण गरे कई थि मलाई यो सही नसकनो को ठुलो दुख्य कसरी आई पर्यो चिन्तनले पिरोल्ये का राजा बन मा अगाडी पुगे राजा तलाव का समीप मा पुगे मानो सरवर समान को सुन्दर तलाव थियो फुले का फल हरू थि अत्यन्त रमणी अक्षेत्रत्यो रिशी का कुटी हरू थि भाग्यमानी राजा ले कुटी हरू देखना लागे राजा का अंग हरू फरभरावन लागे सुन्दर सुचक हरू अगाडी देखीना लागे राजा ले गईर रिशी ले दंडबद प्रणाम गरे अत्यंता हर्शीद भाईर रिशी ले वन्न लागन भो राजा को हर्शीद मुआर लाई देखिर किने राजा रिशी लाई देखिर हर्शीद बने का थी सुद्न लागे तपई को हो तब भीखी नहीं आउने वहेको जब राजा लेश्वदे रिश्यमुने बताऊने राजन हमिआ भीश्वेदेव हुँँ हमिया श्तनान गर्न कला याय का हुँँ राजन भीश्वेदेवाबयम राजन स्नानारथमिहचागता हमिश्वेदेव हुँँ अनि माघो निकटमायाता एतस्मात पण्चमे हनि अवा निकट मा माग मैन आई रायक होई छा राजन तेशले हमी स्नान गर्ण का लाभी आएका हम हमी स्नान गर्ण का लाभी आएका विश्वे देग हम पांच दिन पछाडी पांच दिन पछाडी अवा माग मैन लागई छा राजन, पूत्र दा नामली पुकारीनी यो एकादेशी हो, पूत्र चहाने हरुली पूत्र प्राप्त गरदाशन येस एकादसी का दिन, येस एकादसी ब्रतलाय धाराण गरा। राजाले सोद्न लागे गुरुदे वियादी हजुरहरु उम्मामाथी प्रसन्न होनुँँच वने, मालाय क्रिपा गडे रशन्तान दिनुँच, मुनेले बतावना लागनुब राजन, आजका दिन अत्यांत सुन्दर एकादसी हो, येस एकादसी को ब्रतलाय धाराण करे मह महराज मनमा द्रेड विश्वासलेर ब्रतलाय धाराण करनुब राजन्तान समय वित्तनी गयो राजा का दर्वार मा एका दसी को ब्रत का प्रभावले रानी गर्वबती बनें समय अबित्तेई बित्तेई गयो राजा का दर्वार मा पुत्र रत्ना को जन्मों हो जसले पिता को चहना थियो कि संतान होस राज्ये को उत्तर अधिकारी होस म पनी पित्रे रिन बाट उरेण बन्न शकूं आज राजा का सारा इच्छा पुर्ण बने सद पुत्र को जन्मोव है एका दसी का प्रभावले ब्रत का प्रभावले गरदा येसे कारण राजन पुत्र दाएका दसीक ब्रतला धारण गर्णुपर जहे महराद भगवान मन्नुँच जहे युदेश्टिर पठना च्रवणा द्राजन अश्वमे दफलं लभे इहालो के शुखं प्राप्य परलो के महियते महराद यस एका दसीको दिव्यकता पणनाले सुनाले मात्रपनि राजन अश्वमे दियज्यंगरेको फल मिलड़ जह यस लोकमा सुखावा अनि परलोकमा आनन्न मिलद़ जह तिसले हरेक पक्षमा आउने हरेक पंद्र दिनमा आउने एका दस्यक ब्रतलाई धारण गर्न परदच। दिव्य कथास्त्रवन गर्न परदच। भगवान को दिव्य नाम। भगवान जगदिश्वर को नाम को मैमा भन्दा और को कुणी वस्नुचैने यसकली ठाल। यतफलम नास्ति तपसा नयोगेन समाधिना तदफलम लवते सम्यगत कलो केशव किर्तन। यसकली कालमा भगवान दिव्या भगवान जगदिश्वर को दिव्या आरधना किर्तन सत्सं। यही अत्यंत पुण्यवान बताईयको छर सारा वस्तुलाई प्राप्त गराउने महान साधन मने कई भगवान कुण्याम हो। तेसले आदरणिया सज्जन महान भाव भरो। जगदगुरु संदेश नामक यसकारेक्रम लाई एरी रहन होने महान भाव भर। विविन्न टेलिवेजन और यूटूब स्यानल आदिवाट एरी रहन होने महान भाव। संपुर्ण वाक्त सज्जन महान भाव भरुलाई एका दशिगु एस पावन दिनमा भगवान स्री राधा सरगुष्वर प्रभुले वीव्यक्रिपा वक्सन हो। आशाच सवयले ब्रतलाय धारण गरेरा भगवान राधा पुरुष्वत्तों को सीवा गरीर नमहाय कोष्व सवयको दिन मंगल मय वितोष्व प्राधस्मरणिय जगत्गुरु महरास्त्री का स्री चरणमा सत्त दंडवत नमन गरदे। एका दसिक पावन सत्ग्रंथमा सिर नियोर्याहिर नमन गरदे। संपुर्ण भक्त हरुकुद्दीन सुववितोष् संपुर्णमा पुनस्च सुवदीन वंदे। ममिरा बाडिहरोला इविर्यांगर जहांच्व स्रीहरी रक्षत राष्टम् स्रीहरी रक्षत राष्टम् स्रीयकादशी महरानिको स्रीयकादशी महरानिको जय हो जय जय स्रीरादेश्या जय गुरु देवा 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 कर दो